अलक्रोनिक वोटिंग मशीन यानि EVM को लेकर नया मामला सामने आया है आरोप है कि देश में करीब 20 लाख EVM लापता है दाहिंदू ग्रूप की इंग्लिश न्यूज मैगजीन फ्रेंट लाइन में छपी वेंग्टेश राम किर्शनन के एक रिपोर्ट के मताबिक इस बावत बॉम्बे हाई कोट में एक जन्हित याज का दाखिल की गई है जिसमें खुलासा हुआ है कि ये वोटिंग मशीन फ्रेक्टरी में तो बनी लेकिन जुनाव आयोक तक नहीं पहुची प्रेक्टरी उसे बनने के बाद ये वोटिंग मशीन कहां भेजी गई इस बारे में फिलाल कुछ पता नहीं चल रहा है नुंबई के एक RTI एक्टिविस्ट है मनुरंजर रॉय उन्होंने करी 13 महीने पहले 27 मार्च को 2008 रखो बॉमे हाई कोर्ट में जन्हीत रियाज का दायर की थी इसमें उन्होंने चुनाव आयुक से ये जानना चाहा कि उसने कितनी EVM और विवी पैट मर्शीने खरी दी है और इनको कहां रखा गया है याचका में केंद्री ग्रह मंत्राले EVM बनाने वाली दो कंपनियों Electronics Corporation of India Limited हिदराबाद और फारत Electronics Limited बैंगलरू को भी रोटिश जारी करने की मांग की गई है